नमस्कार दोस्तों, आज के episode में हम देखेंगे कि जो veer होता है, veer सबके सामने sachai बता देता है और कियारा ऊपर से आती है, उसका श्रृंगार बॉक्स नीचे पड़ा हुआ रहता है और उठाकर कहती है कि हमारा श्रृंगार बॉक्स यहाँ पर कौन लेके आया, और वो ये लेके जाने लगती है। तब तक कियारा आ जाती है और कहती है कि रानी रुक जाओ, ये श्रृंगार बॉक्स मेरा है।
किसी के सामान के साथ ऐसा छेड़।
तक तुम इस घर की बहू थी, लेकिन अब तुम नहीं हो, अब इस घर की बहू मैं हूँ। फिर कियारा कहती है कि इन श्रृंगार बॉक्स से चूड़ियाँ निकाल कर मेरे हाथों में पहना दो, लेकिन रानी नहीं पहनाती है और कहती है कि तुम खुद ही पहन लो अपने हाथ से। और कियारा बार बार कहती है और पीछे से ही राजमाता आ जाती हैं जो कि कहती हैं कि तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा है, कियारा बोल रही है पहनाने के लिए, तुम उसे पहना क्यों नहीं रही हो। फिर उसके बाद राजमाता कहते हैं क्या चाहती हो तुम रानी, कि मालिनी जी के सामने सारा राज बाहर आ जाए। फिर उसके बाद रानी कहती है नहीं राजमाता, मैं ऐसी नहीं चाहती हूँ। फिर राजमाता कहती है तो फिर उसको पहनाओ। फिर उसके बाद रानी पहनाने लगती है।
और उसके बाद है।
क्या रानी चूड़ियों को देखकर अपनी पुरानी बातें याद करने लगती है, अपने सुहाग को याद करने लगती है। और फिर उसके बाद रानी धीरे धीरे कियारा के हाथ में चूड़ियाँ डालने लगती है, जो कि चूड़ियाँ उसके हाथ में नहीं जाती हैं क्योंकि चूड़ियों की साइज़ छोटी होती है और कियारा के हाथ जो होते बड़े होते। और फिर कियारा कहती है कि रानी धीरे धीरे पहनाओ, नहीं तो मेरा हाथ छिल जाएगा। फिर उसके बाद रानी कहती है कि शायद चूड़ियाँ आपके हाथ में नहीं जा रही हैं क्योंकि साइज़ छोटा है। फिर उसके बाद कियारा कहती है कि तुम धीरे धीरे ठीक से पहनाओ जाएँगी, लेकिन फिर उसके बाद कोशिश करने लगती है रानी और अचानक से चूड़ियाँ फूट जाती हैं। चूड़ियाँ फूट कर नीचे गिर जाती हैं। फिर उसके बाद कियारा कहती है कि इसे जल्दी से तुम साफ़ कर दो, नहीं तो किसी और को चुभ जाएगी। फिर उसके बाद रानी साफ़ करती ही रहती है कि अचानक से उसके फिंगर में एक चूड़ी धंस जाती है और उसको काफ़ी दर्द होता है। फिर अचानक से वहीं पर veer आ जाता है। veer आकर तुरंत उसे उसके हाथ को पकड़ लेता है और कहता है कि नौकर को कि तुम फास्ट फर्स्ट एड बॉक्स लेके आओ, और वहाँ से उसकी फिंगर से चूड़ियाँ निकालता है और फिर उसके फास्ट एड करके उसमें मेडिसिन लगाता है। फिर उसके बाद veer अपनी पुरानी बातें याद करने लगता है अपनी शादी के दिन, और फिर उसके जो घर में इंट्रोड्यूस किया है, कराया जाता है कि कियारा के घर उसकी घर की बहू है, वो सारी बातें वो याद करने लगता है। और फिर उसके बाद ही उसके रानी के पिताजी का भी उसको याद आता है, जो कि उसके पिता कहते रहते हैं कि मेरी बिटिया को यह ख्याल रखना। फिर उसके बाद मालिनी जी आ जाती हैं और कहती हैं कि राजमाता जी आपका बेटा हीरा है, देखो नौकरों की भी कितनी इज्जत रखता है। फिर उसके बाद veer यह सुनकर काफ़ी गुस्सा हो जाता है और उठता है, कहता है कि रानी इस घर की नौकर नहीं है, रानी इस घर की बहू है, रानी इस घर की बहू है, रानी veer Singh Rajawat.
मालिनी के सामने सच्चाई बताने के बाद सभी घर वालों के होश उड़ जाते हैं और सबके चेहरे के रंग उड़ जाते हैं और सब काफ़ी गुस्से में हो जाते हैं और वीर को और रानी की तरफ देखने लगते हैं। और फिर उसके बाद मालिनी काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और कहती है, ऐसा ये कैसा भद्दा मजाक है, और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगती है। बाकी सभी घर के सारे सदस्य आ जाते हैं और सब पूछने लगते हैं क्या हुआ मालिनी जी। और फिर मालिनी कहने लगती है ये सवाल अपने बड़े पोते से पूछिए। फिर उसके बाद पूछते हैं कि वीर बेटा क्या बात हुआ, ये सब क्या है। फिर उसके बाद राजमाता कहने लगती हैं कि मालिनी आपसे मैं माफ़ी मांगती हूँ, मैं आपको सब कुछ समझाती हूँ, लेकिन आप दो मिनट बैठिए। फिर उसके बाद मालिनी कहती है कि माफ़ी मांग रही हैं आप और समझाने की बात कर रही हैं, इसका मतलब है कि गलती आपकी है। और फिर मालिनी कहती है ज़ोर ज़ोर से कि तुमने छल किया है हमारे साथ, जो हमारे दो परिवारों के रिश्ते जुड़ने वाले थे उसकी नींव आपने झूठ पे रखी है। फिर उसके बाद मालिनी कहती है कि आपने हमसे ही नहीं हमारे रिश्ते को भी झुठलाया है, और हमने इन दोनों को जब एक साथ देखा था तब भी मैं सही ही थी, आप सभी लोगों ने मिलकर हमें इतना बड़ा धोखा दिया। रानी बोलने ही वाली रहती है और कहती है कि आंटी जी। उसके बाद राजमाता काफ़ी गुस्से में हो जाती है और कहती है कि तुम चुप रहो। उसके बाद सब लोग गुस्सा हो जाते हैं और धीरे धीरे करके वहाँ से सब जाने लगते हैं। फिर उसके बाद इधर रानी मालिनी के पास आ जाती है और सारी सच्चाई बताने लगती है। कहती है ये जो सब कुछ हुआ है ना, ये मेरी गलती से वजह हुआ वजह से हुआ है, और हमारी राजमाता है ना, वो कभी ऐसा कुछ करने की सोच भी नहीं सकती, और वो इतनी अच्छी है कि देखो मैं नौकरानी होकर उन्होंने आज तक मुझ, मैंने मुझ पर कितना गुस्सा हुआ, लेकिन उन्होंने कभी मुझे घर से बाहर नहीं निकाला, जो कि मैं एक नौकरानी हूँ। और हमारे पिताजी भी यहाँ पर काम करते थे, लेकिन देखो टाइम की वजह से हमारे पिताजी नहीं हैं, लेकिन मैं यहाँ पर काम कर रही हूँ। और टाइम की वजह से ही ऐसा हुआ कि हम और वीर दोनों एक साथ आ गए और हमारी शादी हो गई। लेकिन ये जो शादी हुई है, वीर जी ने हमसे शादी नहीं किया, हमारी जान बचाने के लिए उन्होंने शादी किया है। और ये टाइम का टाइम का या नसीब का कुछ भी कह सकते हैं, ये दोनों का खेल है। लेकिन हमने हमने जानबूझकर कुछ ऐसा नहीं किया। यहाँ पर मालिनी मालिनी को रानी समझाती रहती है। और इधर वीर भी राजमाता के पास आ जाता है और कहने लगता है कि ये जो कुछ भी हुआ है मैं उसके लिए माफ़ी माँगता हूँ। और राजमाता काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हुई रहती हैं और उसे मारने की कोशिश करती हैं, लेकिन थप्पड़ नहीं मारती हैं। फिर भी वीर उनसे बात करते रहता है, फिर गुस्सा हो जाती हैं उसके ऊपर और फिर उसे मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिर उसे थप्पड़ नहीं मार पाती हैं। सो गाइस, आपको ये episode यहाँ पर पसंद आया होगा तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट episode में, क्या होता है अगले episode में हम जरूर देखेंगे। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर।